स्टार्ट उपाद्यत्स मोहदय तब उन लोगों को कुछ आसा हुई की हम लोग भी उसी तरह चल सकते हैं जिस तरह से पहले चल रहे थे लेकिन अभी हाल में जो चुनाव हुआ उससे देश के धनीकों के मन में बड़ा संधै पैदा हुआ की इस चुनाव के बाद उनकी इस्तिती वैसी नहीं रहेगी जो अब तक चली आती रही है गरीबों और अमीरों की बीच में अब तक जो बहुत बड़ा अंतर चला आ रहा था उसको अब तेजी से दूर करने का परियतन किया जाएगा स्रीमान मैं आपका बहुत ही आभारी हूँ जो आपनी सदन में चालू वर्ष के बजट पर अपनी विचार परकट करने का अवसर दिया मैं इस बजट का समर्थन करना चाहता हूँ स्रीमान मैं सबसे पहले अपने दल के नेता पिरधान मंतरी को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ कि उनके नेतरत में देश में कांग्रेस दल को इस पश्ट बहुमत मिला और इसके फल स्वयरूप यहां पर केंद्र में एक ऐसी सरकार का गठन हुआ जो की देश में वास्तव में समाजवाद लाना चाहती है मैं वित मंतरी जी को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ कि लोगसभा के मध्य अवदी चुनाओं में जंता दुवारा कोंग्रेस दल को जो आदेश दिया गया था देश में समाजिक और आर्थिक विसमता दूर करने का देश से गरीबी बेकारी और बेरोजगारी को हटाने का और देश के जो पिछड़े हुए हिस्से हैं उनका पूरा विकास करने का साथ ही साथ इस बात का भी आदेश था की देश के अंदर इस परकार की समाजिक और आर्थिक ववस्था पैदा की जाए जिसके अंतरगत जनता सोसन से मुक्त हो सके सरीमान यह है ठीक है की देश में किर्ची के छेतर में उत्पादन में विरद्दी हुई है परन्तु इसके साथ ही साथ यह भी द्रश्टे में रखना चाहिए की लागत में भी पूरी विरद्दी हुई है इसके लिए आवस्यक है की सिचाई के साधन बढ़ाए जाएं और अधिक उन्नत बीजों का परियोग किया जाए है आज किर्शिकों को किर्शी के यंत्र मिलने में बहुत कठनाई हो रही है जैसे छोटे छोटे टेक्टरों का देश में बड़ा अभाव है उनके बनाने के लिए सिग्र नए कार खाने खोले जाएं जिससे किर्शिकों को जल्दी से जल्दी टेक्टर मिल सके देश तबी परगती करेगा हमारा ऐसा विश्वास है